साथियों आज हम बात करेंगे कैलकेलियल इसपर की कैलकेलियल इसपर एक बहुत कामन दिक्त है क्योंकि आजकल सब काम पैरों से होना है जीवन में दोड़ना है भागना है लगतार चलते रहना है और यहां जो हील पे स्ट्रेस पड़ती है हम लोगे पैरों पे स्ट्रेस पड़ती है या कहीं न कहीं तकलीफ में भी कनवर्ट होती है तब्डील होती है उस इस्तिती को बहुत तकलीफ दे होती है और आप परिशान होते हैं हम आपको बताएंगे साथियों यहाँ जो हील की हड़ी है इसका पेन खतम करने की दस कारगर होमियोपेथिक गवाएं उससे पहले साथियों यहाँ बताते हैं यहाँ होता क्या है कलकेनियरिस पर साथियों जो आपकी calcaneum bone होती हील में पैर के तलवे में जो bone होती है हड़ी होती है उसमें outgrowth हो जाती है और कभी विए आप lateral x-ray कराएंगे अपनी foot का तो आप पाएंगे कि हड़ी में एक noc a.c. बनी है वही calcaneum risk पर है जो की बहुत तकलीब दे होता है इसके symptom साथियों इसके symptom जब आप पैर जमीन पे रखते हैं तो बहुत pain चुबन वाला pain होता है और ये ashley tendon तक जो पीछे आपके यहाँ पे tendon होता है एड़ी के जस्ट उपर back side में यहाँ तक इसका pain होता है यही इसका symptom होता है इसके causes साथियों लगातार जब इस joint का abuse होता है इस bone का abuse होता है तो इसमें repairing शुरू होती है जब repairing शुरू होती है कुद्रतन तो इसमें osteophytes चमा होती है जब osteophytes यह calcify हो जाते हैं इसका calcification हो जाता है तभी आपके यहाँ हड़ी के outgrowth के रूप में और दर्द के रूप में आपके सामने यहाँ तकलीफ आती है लेकिन समस्या आए तो समधाने साथियों हम आपको बताएंगे calcineal ispare को ठीक करने की बहत्रीन दवाएं जो दवाएं आपको ठीक कर देंगी विंती यहीं साथियों कोई भी दवा हो बिना कुसल्ची की सक से पुछे ना लीजेगा बताते हैं साथियों आपको calcineal ispare को ठीक करने की कारगर होमियोपेथिक दवाएं साथियों नंबर एक दवा जो होमियोपेथी में बोनी ispare को खतम करने की है वहाँ है calcinea florica अगर आपके बोनी ispare है कहीं पे आपके बोनी आउट ग्रोथ है तो आप calcinea flor 6x ले लें और उसकी चार टेबलेट आप दिन में चार बार लेते हैं लगाता छे महीने तीन महीने तक जब तक आपको फाइदा न हो जाए आप देखेंगे कि यहाँ दवा आपके उस बोनी आउट ग्रोथ को डिजॉल्व कर देगी और आपके जो जॉइंट्स का आर्टुकलेशन है मुव्मेंट है उसको भी यह और स्मूथ कर देगी फिर साथियों कि स्थिती आती है बोनी इस पर में कि आप चले तो तकलीब बहुत जादा बढ़ी चलने पर आपके जो हील का पेन है वो बहुत जादा बढ़ गया अगर यह स्थिती साथियों आप में हो तो इसको ठीक करने की होमेपेती में बहुत कारगर दवा है और दवा का नाम है अमूनियम मुरेटिकम आप अमूनियम मुरेटिकम 30 दो दो बून दिन में तीन बार ले लें आप देखेंगे कि चलने से अगर आपके हील का पेन पर रहा है वहाँ खतम हो गया और आप अपने को बेतर मैसूस करने लिए फिर साथियों एक स्थिती आती है बोनी स्पर की कि आपके जो हील की हड़ी है वहाँ बढ़ गई और आपको चलने में बहुत तकलीफ होने लगी तो अगर साथियों यहाँ स्थिती हो कि आपको चलने में बहुत तकलीफ हो गई हो तो उसको ठीक करने की हमियोपैटी में बहुत कारगर दवा है उस एडी के दर्स को खत्व करने की बहुत कारगर दवा है अमोनियम यूराटिकम आप अमोनियम यूराटिकम 30 पावर में 2-2-3 दिन में 3 बार ले लें आप देखेंगे कि जो आपकी एडी की हड़ी है उसका दर्स खतम हो गया और आप स्वस्त हो गए फिर सातियों कि सिती देखी जाती है कैलकेनियल इस पर में कि वहाँ पर जो आपके जो हील में पेन हो रहा है वहाँ पेन आपके पीछे練 अशणी ऋपर का जो लिगमेंट होता है उस लिगमेंट तक आपके पेन जा रहा है तो उसको ठीक करने के फिए पाथी में बहुत कार गर दबाहां है रूटा जी आप रूटा जी 200 पावर में 22-21 दिन में 3 बार ले सकते हैं आप देखेंगे कि आपके जो आशीस टेंडन तक का जो यहार pain extend हो रहा है heel केलकेनियलिस्पर में यहार खतम हो गया और आप स्वस्त हो गया फिर सातियों इस्थिती आती है कि आपके जो बॉनी स्पर होता है वहाँ bony spur में कहीं पर भी जो हड़ी निकली हो, जो छूने से भी दर्द हो रहा है अगर या इस ठीथी साती हो है कि उसके touch से भी आपके pain हो रहा है आपके calcaneal spur या bony spur में तो उसको ठीक करने की होंगे पैठी में बहूत कारगर दवा है और दवा का नाम है miserium आप मिजेरियम 32 दो बून दिन में तीन बार उस इस्थिती में ले सकते हैं कि आपके जहां कहीं भी बोनी आउट ग्रोथ या कैलकेलिया जिस पर में छूने से भी दर्द हो रहा हो उस वक्त में आपके डग अब दर्चोईस इस मिजेरियम एक साथियों स्थिती आती है आपके कहीं भी बोनी आउट ग्रोथ हो कास तोर से आपके हील में नीचे पैर के तलवे में हड़ी बढ़ गई हो और आपको रात में बहुत दर्द हो रहा हो अगर यह स्थिती हो साथियों कि आपको रात में बहुत दर्द हो रहा हो लेटने के बाद आपके हील में या किसी भी बोनी आउट ग्रोथ में तो उसको ठीक करने की बहुत अच्छी दभा है Aurum Metallicum आप Aurum Metallicum 32-22 दिन में 3 बार ले सकते हैं आप देखेंगे कि आपका यह जो हील में पेन हो रहा है यहाँ खतम हो गया आपकी हड़ी का जो इसपर है वहाँ भी डिजॉल्व होने लगा और आपकी हड़ी बिल्कुब बराबर नॉर्मल स्मूध होके उस पेन को हमेशा के लिए रिलीफ करने लगी फिर साथ यह कंडिशन आती है बोनी इसपर या कलकेनियल इसपर में यानि हील की हड़ी में कि जब आप बहुत देर तक खड़े रहे जो आपके पेन होने लगा तो अगर यह स्थिती साती हो कि बहुत देर तक आप खड़े रहे और आपके पैर की एड़ी में तलवे में बहुत दर्द होने लगा तो उसको ठीक करने की हुमियोपेटी में बहुत कारगर दवा है और दवा का नाम है रस्टॉक्सी डेंडॉन आप रस्टॉक्स वनियम पावर की दो-दो बून दिन में तीन बाल ले लें आप देखेंगी कि आपका जो हील पेन हो रहा है जो बोनी स्पर है, कैलकेलियन स्पर है वहाँ पेन भी खतम हो गया और आप ठीक हो गया रस्टॉक्स वहाँ दवा है जो आपकी हड़ी को भी डिजॉल्व करेगी बढ़ी हुई पैर के हील की एड़ी की आपके मसिल्स को भी टाकत देगी उसको भी स्ट्रॉंग करेगी और आपके पेन को भी खतम करेगी फिर सातियों एक दर्द का एइसास कभी कभी होता है जहाँ आपके हड़ी बढ़ी हो खासतोर से आपके हील की हड़ी बढ़ी हो कैलकेलियन स्पर में कि वहां होता है बिल्कुल Boring type pain, कि मतलब बिल्कुल ढिरू कर दिया गया, इतना जाधा दर दो रहा है, अंदर तक चुबन बाला दर्द हो रहा है, अगर वहा है स्थितीयों, सातियों, तो इसको ठीक करने की होमीवयोपहथी में की बहुत कारगर दवा है और दवा का नावमें अर्णिया डायडेमा आप 30 senses अरंढे विहां कि ज़सी स्थिती हैं ये आपको विल्कुल ऐसा दर्द हो रहा है कि विल्कुल लग रहा है तो कह अंदर रही हो तो आप हमारे नोटिफिकेशन पैनल में अपने को लिख सकते हैं या फिर हमें वाट्साइप कर सकते हैं सीधे चोरानवे पंदा साथो चैनल को शेयर करिएगा और बेल नोटिफिकेशन क्लिक करके सबसे पहले सबसे नया वीडियो पाते रहिएगा आपका साथियों हमारे साथ रहने के लिए साथ देने के लिए बहुत बहुत आभार कर दे लिए बेल्क में